प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आश्कृता, नो यूर फेट मेश राशी, स्वास्थ आपका कुल मिला के इस समय ठीक बना रहेगा धन लाब के योग आपके लिए दिखाई दे रहे हैं और आपके परिवार में आपकी व्यस्तता बनी रहेगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिशवराशी आर्थिक स्थिती आपकी बेहतर होगी मानसिक चिन्ताएं आपकी दूर होगी स्वास्थ के मामले में निश्चित रूप से इस समय सुधार होगा भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा आसमानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी पृतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुन राशी काम का बोज थोड़ा कम होगा परिवार में आपके खुश्याएंगी धन प्राप्ती के मजबूत योग आपके लिए बने हुए है खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उस्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है करकराशी देखिए अगर आप व्यापार करते हैं या कोई भी रोजगार करते हैं तो उसमें इस समय लापरवाही मत करिएगा कोई भी निरड़े अगर आप लेने जा रहे हैं तो सोच समझकर निरड़े लेना आपके लिए बेहतर होगा और दोपहर के बाद से आपकी स्थितियों में सुधार होता दिख रहा है किसी निरधन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो आपके दिन के मुश्किले काफी हद तक कम हो जाएंगी शुबरंग होगा सुनहरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा सिंग राशी स्वास्थे आपका ठीक बना रहेगा धन लाब के योग आपके लिए दिखाई दे रहे हैं इस समय जल्दबाजी में काम करने से बचियेगा भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्याराशी धन का लाब होता दिखाई दे रहा है विवाह के मामलों में आपके तेजी आएगी संपत्ति से जुड़ी हुई अगर कोई समस्या है तो वो समस्या आपकी हल होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 पृतिशत यानि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तब आपको सफलता मिलने की संभावना दिख रही है कारोबार के मामले में आपको फाइदा हो सकता है संतान पक्ष की उन्नती भी होती हुई आपके लिए दिखाई दे रही है खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुभरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिष्चिक राशी सेहत आपकी बिगर सकती है करियर में किसी तरह की लापरवाही ना करें किसी मित्र का सहयोग मिलेगा और उससे आपको फायदा होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो आपका दिन कुछ हट तक बेहतर हो जाएगा शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा धनुराशी करियर में इस समय कुछ परिवर्तन हो सकता है मानसिक चंता आपकी दूर होगी परिवार के मामले में शान्ती बनाए रखें भगवान गनेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मकर राशी नई जिम्मेदारियां इस समय आपको मिल सकती है ये संभावना आपके लिए बन रही है धन लाब के योग भी आपके लिए दिखाई दे रहे हैं और इस समय आप किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्बराशी करियर की स्थितियों में सुधार होता दिख रहा है स्वास्थ की स्थितियां आपकी बेहतर होंगी रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा फिरोजी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 85 प्रतिशक यानि सबसे ज़्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मीन राशी करियर में किसी तरह की लापरवाही मत करियेगा स्वास्थ का बहुत ध्यान दखियेगा अगर अपने बड़ों की सलाह मान करके आप काम करते हैं तो आपको लाप होगा किसी निर्धन व्यक्ति को हरे फल का दान कर दें आपके दिन की मुश्किले कम हो जाएंगे शुबरंग होगा गुलाबी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब डाउन्लोड कीजिए आपक और चिटकी में जड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से